Hi, this is chapter number two of maths. Before starting practice set two, पहले हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ एंगल्स देख लेते हैं। यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन है, यहाँ पे कोई भी आप देखो एरो नहीं दिख रहा है आपको। जैसे यहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ पे आपको कोई भी एरो नहीं दिख रहा है। इसका मतलब उसको क्या बोलते हैं? जीरो एंगल या फिर जीरो डिग्री। ओके, ये तो आपको पता ही है, अक्यूट एंगल दिख रहा है एरो बीच में, 90 डिग्री से छोटा, लेस देन 90 डिग्री, उसको क्या बोलते हैं? अक्यूट एंगल। फिर आता है आपका राइट एंगल 90 डिग्री। फिर आपका आता है ऑब्ट्यूज एंगल। एरो देखो कहाँ पे है। ऑब्ट्यूज एंगल कैसा होता है? 90 डिग्री से बड़ा होता है एंड 180 डिग्री से छोटा होता है। तो ये दोनों नंबर्स के बीच में जो भी नंबर आता है वो कौन सा है? ऑब्ट्यूज एंगल, 90 से बड़ा, 180 से छोटा। फिर आता है आपका एक स्ट्रेट लाइन है, फिर उस पर आप देख रहे हो ऐसे एक एंगल बना है, ऐसे एंगल को बोलते हैं स्ट्रेट एंगल 180 डिग्री। फिर आता है रिफ्लेक्स एंगल। एरो देखो कहाँ पे है। कोई भी नंबर अगर 180 से बड़ा है एंड 360 से छोटा है उसको बोलते हैं रिफ्लेक्स एंगल। एक फुल आप एंगल देख रहे हो, पूरा सर्कल जैसा है, पूरा एंगल, उसको क्या बोलते हैं? कंप्लीट, कंप्लीट एंगल या फिर फुल एंगल 360 डिग्री। ऑल राइट, अब हम बढ़ते हैं Practice set 2 की तरफ। फर्स्ट है मैच द फॉलोइंग। ओके, आपके टेक्स्ट बुक में क्वेश्चन दिया है, एक साइड आपको दिया है मेजर ऑफ एंगल और दूसरी साइड आपको दिया है टाइप ऑफ एंगल। चलो मैच करते हैं फटाफट। 180 डिग्री क्या होता है? यस, स्ट्रेट एंगल। 240 डिग्री, अब ये नंबर 180 से बड़ा है एंड 360 से छोटा है। पढ़ा था ना यहाँ पे, 180 से बड़ा 360 से छोटा, 240 इन दोनों के बीच में आता है, इसलिए इसको क्या बोलेंगे हम लोग? रिफ्लेक्स एंगल। 180 से बड़ा और 360 से छोटा है। फिर आता है आपका 360 डिग्री, मतलब कंप्लीट एंगल या फिर फुल एंगल, एंड ये है आपका जीरो, जीरो एंगल। ओके, अच्छा, आप, आपको मैं अब इस वीडियो को पॉज करके लिख सकते हो। पहले आपको इसको नोट करना है, फिर इसके बाद आपको पॉज करके इसको लिखना है अच्छे से। ऑल राइट, अब हम आगे बढ़ते हैं। Question number 2, measure of some angles are given below. आपको मेजर दिया हुआ है, write the type of each angle. आपको नंबर दिया है, उसको देख के समझना है कि वो कौन सा एंगल है। 75 डिग्री 90 से छोटा है, राइट एंगल से छोटा है तो अक्यूट एंगल।
Zero angle 215 degree 180 से बड़ा है और 360 से छोटा है तो उसको क्या बोलेंगे? Reflex angle. 360 degree complete angle या फिर full angle. 180 degree straight angle. 120 degree 90 से बड़ा है और 180 से छोटा है ऑब्ट्यूज एंगल। सेम here 90 से बड़ा है 180 से छोटा है, इसलिए obtuse angle. 90 degree is right angle. इसको पॉज करके आप कॉपी कर सकते हो। नेक्स्ट है, look at the figure and write the type of each of angle. Photo देख के पहचानना है कि वो कौन सा एंगल है। ये अक्यूट एंगल है, राइट एंगल है। अभी बहुत लोग यहाँ पे मिस्टेक करते हैं, इसको ऑब्ट्यूज एंगल बोलते हैं। अगर एरो अंदर की तरफ होता तो ऑब्ट्यूज है, एरो देखो कहाँ पे है, नीचे से है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, रिफ्लेक्स एंगल। ये स्ट्रेट एंगल है, एरो दिख रहा है आपको, स्ट्रेट एंगल। यहाँ पे एक भी एरो नहीं है, मतलब क्या है वो जीरो एंगल, कुछ भी नहीं है तो जीरो एंगल। एंड ये है पूरा सर्कल है, इसलिए कंप्लीट एंगल या फिर फुल एंगल 360 डिग्री है ये। नेक्स्ट जो Practice set है मैं आपको अगले वीडियो में करके बताता हूँ। एंड इसके नीचे एक क्वेश्चन था आपको टेक्स्ट बुक में, you have to draw acute angle, right angle and obtuse angle, वो तो आप बना ही सकते हो, इसलिए हम उसको नहीं कर रहे हैं। अब अगला Practice set अगले वीडियो में।